हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो इस उड़ो में हम आपको उताने वाले हैं कि मोटरोला मोबाइल के हाटी स्पोर्ट से दूसरे मोबाइल में इंटरनेट कैसे चलाएं तो अगर आप चनल पर पहली बार आए हैं तो उड़ो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो आपको सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको कनेक्शन एंड सेरिंग या Heartzy Sport का Option मिलेगा जहां पर Heartzy Sport राता है इस पे किल्क करना है तो यहां पर Personal Heartispiel मिल जाएगा या फिर आप अगर Search बार में किल्क करके लिखेंगे Heartzy Sport तो आजाएगा Heartzy Sport आफ इस पे किल्क करके यहां पर आजाएंगे देखें वई सेटिंग है या फिर आप simply यहां से भी आ सकते हैं connection and sharing से फिर personal heart support और यहां पर आ जाएंगे सबसे पहले आपको heart support को चालू कर देना है देखिए internet हमारा चालू है और जैसे ही heart support चालू करेंगे अब दूसरे mobile में आप wifi connect कर सकते हैं लेकिन यहां पर कुछ setting है यहां चलिए हम setting up को उता देते हैं तो यहां पर जो परली setting इस पर क्लिक करेंगे तो यहां से आप device का name देख सकते हैं कि कौन सा नाम है heart support का और यहां पर security पर क्लिक करके आप चाहें तो heart support का password हटा सकते हैं none पर क्लिक करके save कर देंगे password हट जाएगा अब गाइस इसी के नीचे setting आपको मिलेगी आपको इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको maximum allowed connection यहां पर आप एक बार में कितना heart support से wifi चलाना चाहते हैं यहां पर आप set कर सकते हैं तो अगर एक mobile connect करना है केवल तो एक पर रने देना दो करना है तो दो पर कर लेना आपर पने हैसाब से कर लेना तो चलिए हम दो पर क्लिक कर देते हैं तो देखिये अब अपने heart support से 2 wifi connect करके हम चला सकते हैं दो mobile में और यहां पर data restriction है आप इस पर क्लिक करके यहां पर देखिये कितना mb चलाना चाहते हैं आप set कर सकते हैं data restrictions से तो यहाँ पर एक है अपनी साब से कर लेना तो मैं 200 भी सेव कर देता हूँ अब सिंपली बैक आते हैं और अब आपको क्या करना है सिंपली दूसरे मोवाइल गये हाटिस्पोर्ट नहीं उसमें वाइफाई चालू करना है तो मैं इसी पर बता रहा हूँ आप इसी पर कर लेना दूसरे फोन पर तो वाइफाई जैसे ही ओन करेंगे तो यहाँ पर रिफ्रेश होगा और जैसे रिफ्रेश होगा तो उस मोवाइल का नाम आ जाएगा जिसका हाटी स्पोर्ट खुला रहेगा और उस पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो कनेक्ट हो जाएगा अगर पासवर्ट नहीं लगा रहेगा अगर पासवर्ट लगा रहेगा तो पासवर्ट देख कर आप पासवर्ट टाइप कर देना जैसा कि मैंने बताया password कैसे चेक करेंगे connection and sharing पे जाना है और यहाँ पर हटी spot पे किलिक करना है और यहाँ पर आप किलिक करके password यहाँ से देख सकते हैं और इस प्रकार आप गाइस एक दूसरे mobile से connect करके चला सकते हैं तो आज की डूम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू